दोस्तों, इस चैप्टर में हम देखेंगे ternary operator जो कि शॉर्ट फॉर्म है इफ़ एल्स का। ऑलरेडी हम इफ़ एल्स देख चुके हैं, आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ पुराने ट्यूटोरियल्स जाके देखिए। तो इफ़ एल्स में क्या होता था, हम एक कंडीशन लिखते थे और वो कंडीशन ट्रू होती थी तो हम कुछ कोड रन करते थे और कंडीशन फॉल्स होता था तो कुछ कोड रन करते थे। सिमिलर यहाँ पे रहेगा, ये कंडीशन है मेरी, क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद यदि ये कंडीशन ट्रू है तो ये एक्सप्रेशन वन रन होगा, अदरवाइज क्या होगा, ये रन होगा, एक्सप्रेशन टू रन होगा, ठीक है, यानी फॉल्स ट्रू पे ये रन होगा, फॉल्स पे ये रन होगा। तो इसको दोस्तों हम प्रैक्टिकली देखेंगे अभी। तो चलिए हम चैप्टर एट बना लेते हैं यहाँ पे फटाक से और इसको ओपन कर लेते हैं हम अपने लाइव सर्वर के साथ, ठीक है। ये एक्सक्लेमेशन देके मैंने डॉक्यूमेंट बनाया और इसको मैं ओपन करूँगा लाइव सर्वर के साथ में। तो ये देखिए लाइव सर्वर के साथ ओपन हो गया। अब यहाँ पर जो है हम दोस्तों कोड लिख लेते हैं। सबसे पहले मैं जो आउट यहाँ पे एक सिनेरियो बनाते हैं। सिनेरियो कुछ इस तरीके से है कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, उसके परसेंटेज मार्क्स हम मांग रहे हैं उससे, और यदि वो 40 से ऊपर है तो पास है, 40 के नीचे है तो फेल है। तो ये सिनेरियो हम लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे उसका आउटपुट, जो फेल पास का आउटपुट है, हम यहाँ पे दिखाएंगे। इसको नाम देते हैं रिजल्ट से, ठीक है। और यहाँ पर हम स्क्रिप्ट लिखेंगे दोस्तों, जहाँ पर हम अपना लॉजिक लिखेंगे। यहाँ पर आने के बाद मैं सबसे पहले एक वेरिएबल डिफाइन करूँगा, लेट परसेंट मार्क्स, जो कि हम स्टूडेंट से मांगने वाले हैं, इक्वल टू प्रॉम्प्ट कर लेंगे उससे मांग करके, और यहाँ पर बोलेंगे एंटर your percentage marks, ठीक है। ये हमने मांग लिए उससे। अब यहाँ पर हम रिज़ल्ट भी बता रहे हैं, लेट रिज़ल्ट अभी हमें पता नहीं है, तो वो रिज़ल्ट हम चेक करके यही बताने वाले हैं कि रिज़ल्ट क्या आने वाला है। तो यहाँ पर हम जो है ternary operator का यूज़ करेंगे। यदि इफ़ का यूज़ किए होते तो किस तरीके से किए होते वो मैं पहले बताता हूँ। यहाँ पे इफ़ लिखते और यहाँ पे बोलते हैं percent marks greater than forty, उसके बाद यहाँ पर हम आ जाते और यहाँ पे बोलते रिज़ल्ट इक्वल टू पास, ठीक है। इस तरीके से हम इफ़ एल्स में बोलते हैं। अदरवाइज यहाँ पे हम बोलते हैं result equal to fail, correct. ये इस तरीके से हम देख चुके हैं, करेक्ट। और ये रिजल्ट जो हम कहाँ प्रिंट करने वाले हैं, ये document dot get element by ID, यहाँ पे result dot inner H T M L, ठीक है, इक्वल टू क्या रहेगा यहाँ पे, रिजल्ट। ये हम देख चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल देखना है वापस से। मैं परसेंट मार्क्स यदि फिफ्टी डालता हूँ तो देखिए क्या होता है। फिफ्टी डालने के बाद वापस करते हैं इसको फिफ्टी, देखिए पास आया। वापस करते हैं थर्टी, फेल आया। तो ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं दोस्तों। यहाँ पर जो देखने वाले हैं वो क्या देखने वाले हैं हम, ternary operator. तो यही चीज़ ternary operator से हम कैसे करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा यार मेरा परसेंटेज मार्क्स, कंडीशन आ जाएगी मेरी, ठीक है, ग्रेटर देन फोर्टी, उसके बाद क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे रिजल्ट इक्वल टू मेरा क्या आएगा पास, और कोलन दे के रिजल्ट इक्वल टू क्या आ जाएगा फेल। ये मैंने एक लाइन में लिख दिया दोस्तों, इसीलिए इसको शॉर्ट एंड बोला जाता है, ठीक है। ये एक लाइन में लिख दिया, सेम आपको आउटपुट सेम ही आएगा। यहाँ पे देखिए 45 देता हूँ मैं, यहाँ पे देखिए अब 50 देते हैं हम तो क्या आएगा पास, 23 देते हैं तो क्या आएगा फेल। तो बिल्कुल सेम तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है एक हम nested ternary operator, यानी कि हमने इफ एल्स इफ एल्स के इफ के अंदर एल्स इफ एल्स इफ भी बहुत बार देखा था, तो वही चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं। तो उसको कैसे करेंगे, आप मान लीजिए कि आपका एक और कंडीशन हम यहाँ ऐड करते हैं स्टूडेंट के लिए। वो कंडीशन कुछ इस तरह कैसे रहेगी कि हम स्टूडेंट को बोलते हैं आप अपने इंग्लिश के मार्क्स भी बताओ, ताकि हम ये, ये भी प्रिंट कर सकें कि आपका डिस्टिंक्शन है कि नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इंग्लिश मार्क्स उससे मांगते हैं, हम बोलते हैं एंटर योर इंग्लिश मार्क्स, ठीक है, और उसको स्टोर करते हैं इंग्लिश मार्क्स में। और यहाँ पर जो है दोस्तों, यहाँ पे इफ एल्स इफ एल्स लगा के भी हम कर सकते हैं, लेकिन ये हम यहाँ पे ternary operator सीख रहे हैं तो उससे करेंगे। अब ये पहली कंडीशन तो मेरी हो गई, ठीक है, और हम यहाँ पे और क्या वेरिएबल लेंगे, लेट डिस्ट, डिस्ट मतलब डिस्टिंक्शन है या नहीं है वो हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे पहली कंडीशन तो पास फेल से पता चल रही है कि ये पास है या फेल है। अब मुझे ये पता करना है कि डिस्टिंक्शन है क्या, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सेकंड कंडीशन लगाऊंगा, और कंडीशन सेकंड क्या रहेगी मेरी, English marks greater than 75 है तो मुझे क्या करना है, रिजल्ट तो पास आएगा ही आएगा। अब मुझे एक से ज़्यादा यहाँ पे वैल्यू वेरिएबल सेट करने हैं तो मुझे ये ब्रैकेट यूज़ करना पड़ेगा। रिजल्ट पास आएगा, कॉमा दे करके मुझे डिस्टिंक्शन भी यहाँ पे बताना है और ये बोलना है यू गॉट डिस्टिंक्शन ये स्पेलिंग डिस्टिंक्शन की सही है नहीं, आप चेक कर लें। उसके बाद में यहाँ पे ये बंद हो जाता है और आ, नहीं तो यहाँ पे एक और कंडीशन आएगी ना, तो ये आ गया। और यहाँ पे क्या आएगा, सेम यही आएगा, पास ही रहेगा लेकिन डिस्टिंक्शन नहीं रहेगा यदि कंडीशन ट्रू नहीं होती। तो हम यहाँ पे सेम वही कर रहे हैं बट नो डिस्टिंक्शन। ठीक है, रिजल्ट तो पास रहेगा लेकिन डिस्टिंक्शन नहीं रहेगा और ये रिजल्ट फेल रहेगा। ठीक है, तो ये देखिए एक सिंगल लाइन में मैंने लिख दिया। हम इसको थोड़ा सा आ, नीचे कर देते हैं ताकि आपको समझ में आए। ये नेस्टेड कंडीशन आ गई मेरी और ये जो है मेरी ये ट्रू है तो एक और कंडीशन अंदर पड़ी हुई है और ये फॉल्स है तो ये इसका फॉल्स का यहाँ पे है। ठीक है, और इसकी खुद की देखिए यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, ये कंडीशन ट्रू हुआ तो ये रन होगा इतना और कंडीशन फॉल्स हुआ तो ये इतना रन होगा। अरे बात समझ में। अब हम इसका देखते हैं आउटपुट क्या आ रहा है, तो इसको रिफ्रेश कर देते हैं। अब यहाँ पे हम परसेंटेज मार्क्स बोलते हैं सिक्सटी, इंग्लिश के मार्क्स बोलते हैं एट्टी। हमने यहाँ पे ये बताया नहीं है, डिस्टिंक्शन यहाँ पे नहीं बताया, आउटपुट नहीं किया, तो इसको हम डिस्टिंक्शन को भी यहाँ पे आउटपुट करा लेंगे, प्लस डिस्टिंक्शन। यहाँ पे ये डिस्टिंक्शन भी आपको दिखाई पड़ेगा। ठीक है, इसको वापस से कर लेते हैं। परसेंटेज मार्क्स में बोलता हूँ सिक्सटी, उसके बाद इंग्लिश के मार्क्स में बोलता हूँ एट्टी। तो पास और डिस्टिंक्शन आना चाहिए, पास यू गॉट डिस्टिंक्शन. वापस एक चेक करते हैं, फेल ही कर देते हैं, तो पहली कंडीशन में ही फेल करते हैं, तो देखिए ये फेल आ जाएगा यहाँ पे। देखिए फेल और अनडिफाइंड, यानी डिस्टिंक्शन है ही नहीं उसमें। ठीक है, आपको ये अनडिफाइंड नहीं चाहिए तो आप इसको यहाँ पे इस तरीके से भी दे सकते हैं ताकि अनडिफाइंड ना आए। ठीक है, अब देखिए थर्टी, इंग्लिश के मार्क्स भी थर्टी ही है, तो देखिए फेल आया क्योंकि यहाँ हमने एक स्पेस दे रखा है। तो यहाँ पर यहाँ पर हम नो डिस्टिंक्शन देखते हैं, पास के साथ नो डिस्टिंक्शन देखते हैं अभी। ठीक है, तो इसको सिक्सटी परसेंट है, लेकिन मेरे डिस्टिंक्शन मार्क्स नहीं है तो सिक्सटी सिक्स है। तो मुझे क्या आना चाहिए? पास आना चाहिए, नो डिस्टिंक्शन आना चाहिए। पास नो देखिए आया। सो, दोस्तों ये है ternary operator के बारे में। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आपका कोई कमेंट है दोस्तों तो बताएं। हमारा ऑब्जेक्टिव उन स्टूडेंट्स के लिए है जो स्टूडेंट्स बिल्कुल भी प्रोग्रामिंग नहीं जानते, हम उन्हें उस लेवल तक ले जाना चाहते हैं ताकि वो अपना करियर बना सके वेब डेवलपमेंट में। सो दोस्तों मैं आपसे यही बोलूँगा कि आप अपने कमेंट्स बताएं और हमें मौका दें इम्प्रूवमेंट का। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आपका धन्यवाद।